इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया और एक टीट्वेंटिया सीरीज ऑस्ट्रेलिया इंडिया में आया है तीन टीट्वेंटि की सीरीज है यह और पहला टीट्वेंटि मौली में खेला जाएगा दोनों टीम्स तयार है चलते हम टॉस की और डिरेक्ट लिए रोई शर्म और एरन पिंच और टेल्स का है और इसे के साथ और टॉस भी जीत लिया और बॉलिंग लि पहली गिन हीजलवुट ओ वाइट से शुरुवात अतिरिक तरन बढ़िया शॉट क्या ड्राइब है रोई शर्मा का यहां पर खुबसूरत शॉट मारा है यह हवा में और बढ़िया कैच मैथ्यू वेल का अंपायर नितिन मैनन ने भी उंगली खड़ी कर दिये है पहला विकेट पैट कमिन्स अपने पहले ही ओवर में विकेट लेते हुए रोई शर्मा को चलता किया बढ़िया कैच मैथ्यू वेड का और रोई शर्मा सात रन बना कर आउट ये देखिए केल राहूल को भी फसादी आई आपर दो विकेट एक ओवर में पैट कमिन्स बढ़िया बॉलिंग कर रहे है और केल राहूल भी सिर्फ एक रन बना कर आउट ये बड़िया शॉट हवा में तो गेंद है पर बॉन्डरी को पार कर जाएगी ये भी बड़िया शॉट है यहाँ पर दूसरा चौका इस सोवर का ये देखिए ये दूर गई है गें छे रन पूरे मिलेंगे विराट कोली को बड़िया शॉट था मिड़ विकेट के ऊपर छक्का जड़ दिया है विराट कोली ने ये देखिए खुबसूरा शॉट फिल्डर रोक नहीं पाएगा चार रन बोल्ड पैट कमिन्स आज इंडियन बैट्समन के पीछे पड़ गए है तीसरा विकेट पैट कमिन्स का और तीसरा विकेट इंडियन टीम का सुर्य कुमार यादों को बोल्ड कर दिया अच्छी पारी खेली 23 रन बना कर आउट यह हवा में गेंद खिलाडी नहीं दो खिलाडियों के बीच से गैब बे निकाला चार रन मिलेंगे और रिशब पन्त यह फ्री हिट पे उठा दिया है ओन बाउंस चौका यह बड़िया शॉट है विराट को ले सिर्फ बाजू को मोड़ा है और चौका जड़ा है यह आउट है देखिए दो आवाजे यहाँ पार विनित नितिन मैनन ने उंगली खड़ी कर दी आज बहुत बरों ने उंगली खड़ी करने का मौका मिला है यह भी कट लगके मैथ्यू वेड तीसरा कैच इस मैच में रिशब पन्त दस रन बना कर आउट वो सीधा खिलाए विराट कोली ने खिलाड़ी वहाँ पर बॉल की तरफ दोड़ रहे पर चार रन मिलेंगे ये देखिए हारदिक पांडिया अपर कट खेलने गए पर स्वीप की तरह खेलने गए और यहाँ पर मैथ्यू वेड का ये चोथा कैच इस मैच में पाचवा विकट गिरा इंडिया का ये हवा में गेंदे चटा विकेट मुश्किल में इंडिया देखिए अक्षर पटेल हवा में गेंद उठा दी उन्होंने पर ज़्यादा डिस्टन्स नहीं दे पाए और ये बड़िया कैच हेजल वोट का और तीन रन बना कर आउट अक्षर पटेल ये देखिए और एक विकेट साथ वा विकेट गिरता हुआ है इंडिया अभी बहुत ही मुश्किल में इस समय कठिन परिस्थितिया इंडिया के सामने चहल गोल्डन डख भागे चाली रहे दीपक चहर यहाँ पार चार रन मिले ये देखिए विराट कोली विकेट को बीच में तेज है और ये मौका बन सकता है नहीं पाँच गए और इसी के साथ इंडिया के सोरन पूरे ये हवा में गेंद आसान कैच दीपक चहर को जाना पड़ेगा वापास बढ़िया कैच यहाँ पर कोई आसान कैच था ये और दीपक चहर भी नो रन बना कर पविल्यन लोटे सीधा मारा है देखिए क्लास ऐज शॉट में चार रन मिलेंगे ये अपील किया है यहाँ पर और अनिल चौधरी जी ने आउट डे दिया है पर शमी ने रिविव लिया है देखिए पिचिंग इन लाइन है विकेट अंपायर कॉल और हिटिंग विकेट को हिटिंग है जाना पड़ेगा शमी को यहाँ पर बीना कोई रन बनाए ये देखिए ये शीदा शौट बढ़िया है चार रन मिले और विराट कोली बावन रन की पारी टीम को संभला इस पारी ने बहुत ही बढ़िया खेले यहाँ पर ओ रन चुरा लिया विराट कोली सूपर फास्ट ये भी हवा में गेंद और ये गिरेगी वन बाउंस चौका विराट कोली और चार गेंदे बची है और ये देखिए एक चौका मार दिया विराट कोली ने ये भागे शाली रहे विराट कोली यहाँ पर चार रन मिलेंगे कोई खिलाडी नहीं वहाँ पर आखरी गेंद बची है और ये नो बॉल भी है और ये नो बॉल पर चौका चेर रन नो बॉल थी ये गेंद और एक गेंद डालनी पड़ेगी हेजल वुट को और इस गेंद पे तो छक्का जड़ दिया विराट कोली ने और अब आखरी गेंद ये भी फुल टॉस और ये तो बहुत दूर जाएगी जी हाँ मॉली स्टेडियम के आर पार बहुत ही पचास रन की पार्टनर शेविन दोनों के बीच बड़िया चखका विराट कोली का और आखिर के कुछ ओवर में इंडिया की बड़िया बल्ले बाजी रही और 171 का एक रिस्पेक्टेबल टोटल खड़ा की आए देखे विराट कोली 75 गिंदों में आखिर तक डटे रहे और एक रिस्पेक्टेबल टोटल तक पहुचा है इंडिया को यह डिफेंड कर सकती है इंडिया और अस्ट्रेलिया की बॉलिंग अच्छी रही पैट कमिंस ने तीन विगड निकाले एगर के तीन सेंपा एक और रिचर्सन दो और देखना यह होगा और अस्ट्रेलिया यह तार्गेट कैसे चेस कर पाती है नहीं चेस कर पाती है देखेंगे एक ब्रेक के बाद और अस्ट्रेलिया के ओपनिंग जोड़ी एरन फिंच और मैथ्थिव वेड पहली गेन मौमेच शामी और यह रही डॉट गेन बड़िया शुरुवात इंडियन बॉलर्स की ओ यह देखेंगे नो बॉल का खामियाजा चार रन मिलेंगे एरन फिंच बड़िया शॉट यह नो बॉल था और इसके भी चार रन प्रीहेट और यहां पर उठा दिया है बहली ओऊवर बड़ी ओऊर होती हुई यहाँ आमें गेंद और विकेट एरन फिंच को चलता कर दिया है दीपक चाहर ने बड़िया कैच पकड़ा है वहाँ पर कवस में देखिए बड़िया कैच और पहला विकेट मिला एरन फिंच ओधर रन बना कर आउट देखिए शामी का दूसरा ओवर भी कुछ खास नहीं चार रन पड़े हैं दूसरी गेंद पर यह देखिए और एक चोका अस्टेलिया जल्दी में है और यह हवा में गेंद है और यह नो बॉल है और चार रन यहाँ पर यह भी चोका यहाँ पर इंडियन बॉलर्स की धुलाई हो रही है समय कहूंगा यह देखिए गैप निकाला है और एक चोका इंडियन बॉलर्स को कुछ अलग प्लैन करना होगा और यह भी चोका देखिए बुमराथ पहले दो नो बॉल और बाद में चोका यह भी गैप निकाला है कि लाड़ी भाग रहे है अब इंडिया को मुझे लगता है थोड़ी स्ट्राटेजी चेंज करनी पड़ेगी नहीं तो ऐसे रन पड़ते रहेंगे यह देखिए सीधा खेला है इस बार भी कोई चांस नहीं हवामी गेन क्लियर कर जाएगी और एक चोका पचास रन की पार्टनर्शे पिशी के साथ पूरी इन दोनों के बीच बढ़िया चल रहे है उस्ट्रेलिया की पारी यह अवामी गेन तो है पर जेर रन है पहला चक का ऑस्ट्रेलियन इनिंग्स का मैथिव वेड बढ़िया शॉट अच्छे खेल थे यह खिलाड़ी अक्षर पटेल को गेन बाज़े दी और यहाँ पर अक्षर पटेल ने आते ही दंडे उखाड दिये है मैथिव वेड जो खतरनाक लग रहे थे उन्हें चलता कर दिया है बड़िया फसा है यहाँ पार दूसरा विकट गिरता हुँ आस्ट्रेलिया का एक रहत किसा से इंडिया के लिए 32 रन बना कर आउट वेड यह हवामे गेन चेरान खिलाड़ी के सर के उपर से बड़िया आगया के खिला मैक्सविल ने यह भी और यहाँ पर यह चौका जाएगा शायाद बड़िया फेल्डिंग वहाँ पर बड़िया फेल्डिंग दो रन बचाए टीम के लिए इस वेंदर चेहल बोल्ड बीच का दंडा मैक्सविल का उखाड़ा इस वेंदर चेहल चतुराई से गेन बाजी करते हैं और इस बार मैक्सविल को फसा दिया अंदर कर दी थी गेन मैक्सवेल बाहर खेलने गए और यहाँ पर विकेट की राद तेरा रन बना कर आउट मैक्सवेल बढ़िया गेंद थी मेडन ओवर और एक विकेट बढ़िया ओवर यह दूर गई है यह चक्का होगा जी हाँ स्टैंट स्मेट डिरेक्टली स्टैंट स्मेट यहाँ पर और स्टैला की उमीद बन रहे है बढ़िया केले स्टैंट स्मेट इस समय और एक उठा दिया है हवा में गेंतो है और यह होगा कैच स्टैंट स्मेट भी गए अब पवेलियन गए बढ़िया कैच पकड़ा वहाँ पर बॉंडरी में बहुत ही क्लोस था एक नंबर कैश था ये यहाँ पर स्टिवस में 40 रन बना कर आउट बड़ा विकेट और 11 गेंदों में और देखिए मैं कही रहा था 11 गेंदों में 60 रन चाहिए और यहाँ पर विकेट गिरा अक्षर पटेल दो गेंदों में दो विकेट जो ये गेंद भी हवा में है और ये कैश बड़िया यहाँ पर केल राहूल का कैश चोथा विकेट यहाँ पर अक्षर पटेल का बड़िया गेंद बाजी के इंडियन स्पिनर्स ने आज कमबेक दिलाए इंडिया को मैच में और टीम डेविट तीन रन बना कर आउट येश मौमा शामी वापस आए और मशामी का आज दिन हे खराब है और एक चोगा पड़ा हुने बोमरा ये हवा में गेंद है खिलाडी पहुचेंगे वहाँ पर दोन रन बचा आए और बड़िया रनिंग अग्षा देखिए और एक चोगा 22 गेंदों में 38 अब 21 गेंदों में 34 चार रन अगेंदों में 31 रन चाहिए और ये कैच बढ़िया कैच क्या स्लाइड करके आए फील्डर और बढ़िया कैच पकड़ा देखिए क्या बैतरीन कैच था ये देखिए एकदम स्लाइडिंग एफ़र्ट बढ़िया कैच केल राहूल का पैट कमिंद दसरन मना कर आउट ओ बढ़िया गेंद बढ़िया ओवर ओ ये गेंद निकल गई है ये जाएगी चोके की और यहाँ पार ये काटे की टकर होती हुई मैच बढ़िया चोका ओ पहली गेंद डॉट डीपक्चर इस गेंद पर मारना होगा चक्का नई और देखिए काम तमाम ऑस्ट्रेलिय का अब तीन गेंदों में एक किस इंपॉसिबल लक्ष आखरी गेंद है और डॉट गेंद पर अंपायर ने वाइड नहीं दिया है यहाँ पर और इसी के साथ इंडिया 19 रन से मैच जीत गया देखिए पहले कहीं पे भी इंडिया जीते का इसा नही आख अक्षर पटेल युजवेंद रचल दीपक चार इन तीरों ने मिलकर बड़ी अगेंद बाजिकी और इंडिया को जीत दिलाई है और पहला टीट्वेंटी मुकाबला मोहाली में चीत लिया इंडिया ने इसी के साथ मैन आफ दे मैच विराट कोली को मिला और मिलेंगे आपके साथ अगले टीट्वेंटी आए में तब तक के लिए बाई